दर नभी पर बड़ा रहूगा पड़ ही रहने से काम होगा कभी तो किसमत खुलेगी मेरी कभी तो मेरा सलाम होगा आप सब जानते हैं कि जहविरिया सौथ को पाकिसानी ड्रामा इंडस्ट्री की सीनियर और बेहतरीन अदाकराओं में शुमार किया जाता है वो अपनी शांदार अदाकारी से गुजशता पच्चे सालों से लोगों के दिल जीत रही हैं और इसकी तारीफ में ये कहना काबले कबूल होगा कि वो हर किसम के किर्दार बड़ी महारत और असानी के साथ अदा करती हैं पाकिसानी अदाकारा और मौजल जविरिया सौथ ने अपने शोबिस केरियर का अगास टीवी पर नातें पढ़कर किया और वो कभी टीवी पर अदाकारा नहीं बना चाहती थी लेकिन अचानक फिल्म स्टार सौथ खासमी से शादी के बाद जविरिया सौथ अदाकारी में दिल चस्पी लेने लगी इसी तरह इसे बगहर किसी रुकावच के एक बार टीवी पर अदाकारी का मागा मिला और फिर इसने देखने वालों के दिल चित दिये जविरिया सौथ एक पाकिसानी अदाकारा हैं जिन्होंने कराची के लाके डिफेंस में अपना बैंगलो बनाने के लिए दिन रात काम किया है और अगर आप भी जविरिया और सौथ के घर के अंदरूनी वीडियो देखना चाते हैं तो आप यूट्यूब चैनल पर जाकर इसे देख सकते हैं दूसरी तरफ अदाकारा ने अभी कुछ साल पहले अपनी बेटी जन्नत के नाम पर कपड़ों का ब्रेंट लाँच किया है हम पाकिस्तानी अदाकारा और मौडल चैविरिया सौथ को ईद मिलाद नबी अपने घर वालों और दोस्तों के साथ अपने घर में बड़ी अकीदत और एहतराम के साथ मनाते हुए देखेंगे जैसा कि वारल तसावीर में देखा जा सकता है अदाकारा इस पाके पर शवाल खमीस पहन कर नाते पड़ रही है 2021 की ईद मिलाद नबी की याद में चैविरिया ने अपने करीब ही शोबिस दोस्तों को भी अपने घर मद्दू किया